एक बार की बात है, एक चमक्ती नदी के किनारे, एक बुधिमान बंदर पेड़ पर बैठ कर, स्वादिष्ट फलों का मजा ले रहा था। एक धूप वाले दिन, एक मगरमच्छ तैर कर आया और लालाची निगाहों से बंदर को देखने लगा। नेक दिल बंदर ने अपने फल उसके साथ बांटे और जल्द ही वे दोस्त बन गए। हर दिन मगरमच्छ आता और वे एक साथ फलों का लुथ उठाते हैं। लेकिन मगरमच्छ की बीवी को उनकी डोस्ती से जलन होने लगी और उसने एक चाल चली। उसने अपने पती से फुस-फुसाया कि वह बंदर का दिल खाना चाहती है क्योंकि उसे लगता था कि वह भी फलों की तरह मीठा होगा। अनिच्छा से। मगरमच्छ ने बंदर को अपने घर पर आमंत्रित किया। नदी पार करते समय उसने अपनी बीवी की बुरी इच्छा के बारे में बंदर को बताये। चतुर बंदर ने तुरंत कहा कि उसने अपना दिल पेड़ पर ही छोड़ दिया है। इस तरह उसने अगरमच्छ को अपनी बड़ी गलती का एहसास हुआ। लालच और धोखे के कारण उसने एक सच्चा दोस्त खो दिया।